आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे उषा कविता का सारांश के बारे में, हिंदी सौ अंक, काव्यखंड ट्वेल्थ क्लास बिहार बोर्ड। इस बार के एग्जाम के लिए आपका महत्वपूर्ण प्रश्न है उषा कविता का सारांश। तो इस क्वेश्चन की तैयारी आप लोग अच्छी तरह से कीजिएगा। तो चलिए आज इस वीडियो में हम लोग इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे, उषा कविता का सारांश के बारे में। तो देखिए, उषा कविता के जो कवि है शमशेर बहादुर सिंह जी हैं। इनको कवियों का कवि कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, कवियों का कवि शमशेर बहादुर सिंह जी। उषा कविता, देखिए शमशेर बहादुर सिंह जी उषा कविता में क्या बताते हैं? सूर्योदय के ठीक पहले के समय के सुंदरता, उसके सौंदर्य के बारे में बताते हैं कि उषा कविता में सूर्योदय के ठीक पहले के समय के बारे में। अब चलते हैं, ये जो समरी है उसको पढ़ते हैं। उषा नई हिंदी कविता के चर्चित कवि शमशेर बहादुर सिंह रचित एक बहुचर्चित सौंदर्य परक कविता है। इस कविता में कवि ने सूर्योदय के पूर्व के उषाकालीन आकाशीय स्वरूप और सौंदर्य का बड़ा ही काव्यात्मक चित्रण किया है। सूर्योदय के पूर्व का काल उषा काल कहलाता है। उस समय आकाश बिल्कुल स्वच्छ रहता है, उसकी नीलिमा के बीच आने वाला उजाला हल्के रूप में झांकता सा नजर आता है। पहले पैराग्राफ में कवि जी क्या कह रहे हैं देखिए। उषा नई हिंदी कविता के चर्चित कवि आपका है शमशेर बहादुर सिंह जी है, बिल्कुल सही बात है। इस कविता में कवि ने सूर्योदय के पूर्व के उषाकालीन आकाशीय स्वरूप और सौंदर्य का बड़ा ही काव्यात्मक चित्रण किया है। यानी कि सूर्योदय के ठीक पहले के समय के बारे में बताए हैं कि सूर्योदय के पहले का जो समय होता है उसे उषा काल कहते हैं। उस समय जो आपका आकाश होता है बिल्कुल स्वच्छ रहता है, बिल्कुल साफ रहता है। उसकी नीलिमा के बीच आने वाला उजाला हल्के रूप में झांकता सा नजर आता है। तो पहले पैराग्राफ में कवि शमशेर बहादुर सिंह यही बताते हैं, सूर्योदय के ठीक पहले का समय आपका बिल्कुल स्वच्छ रहता है, बिल्कुल साफ रहता है, ठीक है। प्रातःकाल की उस बेला में आकाशीय नीली राख सा लगता है। हल्के अंधकार के आवरण में ढके रहने के कारण संपूर्ण लीपे हुए गीले चौके के समान लगता है और फिर धीरे धीरे हल्की लालिमा की झलक उभरने लगती है, तब उसका स्वरूप कुछ बदल सा जाता है। उस समय आकाश को देखकर ऐसा लगता है कि आकाश वह काली सील हो जो जरा सा लाल केसर से धुली हो। देखिए, हम लोगों ने भी सूर्योदय के ठीक पहले का समय देखा होगा, आकाश बिल्कुल ऊपर का भाग क्या हो जाता है, बिल्कुल नीला, हल्के अंधकार के आवरण में ढके रहने के कारण संपूर्ण लिपे हुए गीले चौके के समान लगता है, बिल्कुल सही बात है।
धीरे धीरे हल्की लालिमा नहीं दिखते हैं, धीरे धीरे मतलब हल्का हल्का रंग, लाल रंग का। अब सूर्योदय के समय सूर्य भगवान आप लोगों ने भी देखा और हमने भी देखा है, बिल्कुल लालिमा धीरे धीरे दिखाई पड़ता है। उस समय आकाश को देखकर ऐसा लगता है कि आकाश वह काली सील हो जो जरा सा लाल केसर से धुली हो। ठीक है, अंत में कवि ने उषाकालीन आकाश के प्राकृतिक सौंदर्य को प्रभावपूर्ण रूप से प्रस्तुत करने के लिए अंतिम उपमान की चर्चा करते हुए कहा है कि उस समय आकाश के वक्ष पर उषाकालीन दृश्य नीले जल में झिलमिलाती गोरी काया के समान लगता है। इस परिवेश में सूर्योदय होता है, फिर सूर्य की प्रकाश किरणें विकीर्ण होने लगती है। जैसे देखिए धीरे धीरे लालिमा जब ऊपर की ओर बढ़ती है तो जो सूर्य की किरणें होती है वो धीरे धीरे क्या चारों तरफ फैलने लगती है। फिर सूर्य की प्रकाश की किरणें विकीर्ण होने लगती है और आकाश की गोद में चल रहा उषा का यह जादू और उसका नज़ारा सब समाप्त हो जाता है। सूर्योदय के ठीक पहले का समय जो आपका उषा के बारे में जिक्र है, जैसे जैसे सूर्य की किरणें धीरे धीरे चारों तरफ फैलती है, नज़ारा अद्भुत नजर आता है। कवि ने यहाँ प्रकृति सौंदर्य के चित्रण के लिए नए उपमानों का चित्रण किया है। कवि द्वारा प्रस्तुत यह है प्रकृति सौंदर्य अद्भुत है। देखिए ये कविता का सारांश आप खुद से भी लिख सकते हैं। सूर्योदय के ठीक पहले के बारे में आपको बताना है कि सूर्योदय के ठीक पहले के समय आकाश कैसा रहता है। आकाश बिल्कुल साफ रहता है। आकाश में जो नीलिमा यानी कि नीले रंग की होती है, सूर्योदय के समय हल्की हल्की जो सूर्य की किरणें बाहर की तरफ निकलती है वो दृश्य अत्यंत ही मनमोहक होता है। तो ये उतना कठिन नहीं है, आप आराम से इजीली लिख लीजिएगा। उषा कविता का सारांश, बस इसे एक बार अच्छी तरह से आप पढ़ लीजिएगा। अब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तीन क्वेश्चन है कि शमशेर बहादुर सिंह का जन्म 13 जनवरी 1911 ईस्वी को हुआ। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। शमशेर बहादुर सिंह का जन्म 13 जनवरी 1911 ईस्वी को हुआ। उषा कविता के कवि शमशेर बहादुर सिंह जी हैं और कवियों के कवि शमशेर बहादुर सिंह को कहा जाता है। कवियों के कवि शमशेर बहादुर सिंह को कहा जाता है। तो ये आपका है उषा कविता का सारांश। इस बार के एग्जाम के लिए आपका बेहद ही महत्वपूर्ण प्रश्न, अच्छी तरह से तैयारी आप लोग कर लीजिएगा। ओके, धन्यवाद।